अगर आप नहीं देखे हो तो जाकर देख लो कि उसमें बताया था इस फूटिंग के अंदर जो स्टील डालेंगे उसका वेट कैसे निकालेंगे जो आपको वेट पता नहीं चलेगा आप शॉप पे जाके आप दुकान पे पता नहीं कर पाँगे आप कितना स्टील चाहिए आप ज्यादा ले आओगे तो आपको फिर से वापस लाने के लिए जाना परेगा आपका टांस्पोरेशन बढ़ जाएगा बहुत कुछ बढ़ जाएगा ठीक है तो इसलिए सीखना बहुत ज़री है कि आपका स्टील जो लग रहा है वो कितना केजी लगने वाला है कितना अपको बढ़ने वाला हूं पहले आप देख लीजिए यह आपको इन इन अपको देखना होगा तो यह चलनल स्ट है चालन का इसके तेशे हैं और इसके उपर यह कॉलम का इसे खरा हो रहा है और यह ब्लैक ब्लैक में जो देख रह रहे हैं अब इसका जाने लेते हैं, यह जो stirrup है, यह हम 8 mm डाया का यूज़ करने वाले है, दोस्तों, center to center करके, ठीक है, और यह जो vertical bar है, column का, यह होगा, 4 numbers हम लोग यूज़ करेंगे, 10 डाया का, ठीक है, जो पहले वीडियो देख जिक के हो, जानते ही हो, यह column का section है, ठीक है, यह vertical bar 4 है, यह 4 vertical bar आप यूज़ का 10 डाया का, ठीक है, और यह जो ring देख रहा हो, stirrup, यह stirrup आपका यूज़ होने वाला है, 8 mm का, 200 center to center, 200 center to center मतलब क्या, एक stirrup से एक stirrup के बीच का जो gap होगा, यह 200 mm होगा, फिर इस stirrup के बीच के जो gap होगा, और 200 mm होगा, ठीक है, तो चलिए, पहले इसका हम लोग बीच करना सीख लेते हैं, एक चीज़ आप देख लिजिए, यह column जो खरा हो रहा है, यह ground level से उपर जा रहा है, 800 mm, ठीक है, मतलब 1.8 meter, अब coverage जो हम लोग use करेंगे, यहाँ पर 40 mm का cover use करेंगे, side वाला, ठीक है, बट उपर में use करेंगे, यह 30 mm का हम लोग, ठीक है, column के य ground level से footing तक, जिसे हम लोग pedestal बोलते हैं, जिसमें यह print beam भी include है, print beam यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन यहाँ पर 2500 mm तक यह आपका print beam है, यहाँ तक, ठीक है, 10 inch तक आपका print beam है, आपको इसमें दिख जाएगा, यह section अगर आप देखोगे, यह footing है, footing से pedestal निकला, यह print beam आ गया, इसी print beam के उपर तो यह brick work करेंगे न हम लोग, ठीक है, तो यह print beam से होते विए, फिर यह column state जा रहा है, तो वहीं देख लीजे, यहाँ पर आपका dice mm का, यह print beam है, बट column तो सिधा चला जाएगा, मतलब total अपका footing से लेकि यह उपर तक आपका जाए बहुत सरा वीडियो पहले डाल चुका हूँ, उसमें आपको सब मिल जाएगा boundary wall का, ठीक है, तो यह देख लिए यहाँ भी है, यह footing 300 mm का, यहाँ से यहाँ तक आपका 300, और यहाँ से यहाँ आपका जो print beam में यह 200, तो दोनों को जोनों को तो 550 आजाएगा, वही मैंने यहा निकाल लेता है, तो still निकालने के लिए मैं क्या सोचता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक का column का still का length है यह तो मुझे असानी से मिल जाएगा, इसको और इसको add कर दूँगा तो यह मिल जाएगा, लेकिन इस footing के अंदर में यह कितना जा रहा है, यह जानना बहुत ज़रू निकालना परेगा, तो मैं क्या किया हूँ, मैं separate इस चीज को पहले निकाला हूँ, और इस चीज को मैं बाहर निकाल के बनाओंगा, तो कैसे बनेगा यह shape यह shape ऐसा बन जाएगा, ठीक है, मतलब यह, L type का है, इसको मैं बाहर यहाँ पर देखी निकाल के रख दिया हूँ, और इसको मैं A माल लिया हूँ, और इसको B माल लिया हूँ, तो पहले A और B निकाल और B निकाल देंगे, तो मेरा यह length निकल जाएगा, और मतलब यह length निकल जाएगा, और उसमें यह total add करूँगा, clear हो गया, यह total add करते वग में एक चीज है, उपर में कुछ एक concept है, वह बताता हूँ आपको, ठीक है, तो चली पहले मैं निकाल लेता हूँ, यह नीचे का य footing के अंदर में जाता है, तो यह formula है, देखिए, depth of footing, minus, cover, minus, still die in x and y direction, अब clear देखिए, इसको गोर से, formula के संग मिला का आपको सुनाता हूँ, पहले depth of footing हो गया, तो पहले मैं क्या करा हूँ, यह निकाल रहा हूँ, यह मतलब कहा से कहा तक, यहां से लेके, यहां तक, सिप य यह वाला पार्ट, ठीक है, तो पहले आप पूरा depth of footing ले लो, depth of footing मेरा कितना है, 300 mm, ठीक है, वही देखिए, 300 mm मैंने आप, वही देखिए, मैंने आप 300 foot लिखा है, यहां पे, depth of footing की जगा, आप देखिए, इसे minus cover किया हूँ, एक ही cover minus होगा, क्युकि उपर वाला जो पार् किया, ठीक है, आप इसके बाद क्या minus होगा, यह देखिए, x direction है, footing का जो यह steel जा रहा है, इस steel का dia minus होगा, प्लस यह जो y direction भी steel है, इसका भी dia minus होगा, clear हो गया, ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग बैठाएंगे, तो total किना तो 300, minus cover कियेंगे 50, उसके बाद इसका dia है 12 mm, औ 12, 12, 24, तो 24 और minus हो जाएगा, ठीक है, तो वही मैंने यहाँ पर किया है, cover कि जिएका 50, die up, steel in x and y direction, x direction हो 12, y direction में 12, दोनों मिला के 24, तो दोनों को minus करोगे, तो 226 हो जाएगा, तो 226 मेरा a आ गिया, मतलब यह जो length है न, यह मेरा मिल गया 226, ठीक है, अब b निकाल लेते है b निकाल लेते है, b कैसे निकलेगा, b तो easy है, मैंने अभी आपको बोला, कि इसको minimum आपको 300 पकरना है, ठीक है, तो वही मैंने b यहाँ पर 300 mm ले लिया है, अब a और b को add कर दो, a और b को add कर दोगे, तो आपका आ जाएगा 526 mm, तो हम लोग footing के अंदर में मेरा column का still कितना ज आता है, 50, और column जो still use कर रहे हैं, कितना डायका है, यह 10 डायका है, यहाँ पर देख लो, यह 10 डायका है, तो 50 into 10, कितना हो रहा है, 500, अगर हम लोग यह calculation ऐसे नहीं करते हैं, तो कितना आता 500 आता, LD के हिसाब से, मेरा यहाँ पर आ रहा है, कितना, देख लो add करके, 526 mm, 627 क और उसमें हम लोग जो यह bend आ रहा है, यह bend minus कर देंगे, ठीक है, तो एक ही bend है, तो यहीं देखे, मैंने लिखा है, cutting length की जगा, length minus bend deduction, अब देखी, सबसे पहले हम लोग length निकाल लेते हैं, length निकालना थोड़ा पे, यहाँ पे एक episode है, सबसे पहले हम लोग length निकाल लेंग यह उपर से मुझे cover minus करना होगा, यह cover कितना minus करना होगा, यह आपको 37 का minus करना होगा, ठीक है, तो वही मैंने देखिए, minus किया है, total ले लिया ground floor से उपर का 1800, और उसमे minus किया है, यह 37, तो यह 37 minus हो गया, उसके बाद, plus 200, यह 200 कौन सा add किया है, ground level के उपर तो कर दिया, आप उसके बाद 300 मैंने add किया है, 300 क्या है, यह पर pedestal है, मतलब, totally कितना है, 550, please be minus करतो होगे, 200, तो कितना बचेगा, यह 300 बचेगा, तो वही मैंने यहाँ पर 300 लिखा है, तो यह आप 200, 300 की जगा आप डाइरेक्ट यह 550 भी लिख सकते हैं, मैं ब्रेकप का क्या पर संजाने के बताया, ठीक है, तो हम लोग उपर से लेके नीचे तक तो आ गए, अप अंदर में यह कितना add हुआ है, जो हम लोग निकाले है, A और B को add करके जो निकाले थे, वो कितना निकाले थे, 526, वही मैंने यह आप यह 526 लिखके add कर दिया है, तो यह total length of column हो गया, तो इसको add कर तो 2846 mm आ जाएगा, ठीक है, तो यह आपका length हो गया, इसमें आपको bend deduction करना है, नीचे में देखी, यह 90 का bend आ रहा है, इस still में इसको bend minus करना होगा, तो बस simple है, cutting length में length की जगा, यह total length निकाले वो बैठा दो, minus, bend deduction में number of bend कितना है, सिर्फ एकी bend है, मतलब हम लोग एक steel का निकाल रहा है, एक steel में कितना है, एक ही bend आ रहा है, तो 1, और एक bend के लिए कितना होगा, यह 90 degree का bend है, तो 2D minus होगा, तो 2D, डाया कितना है, डाया और बार मेरा 10 mm बाया है, ठीक है, तो बस इसको calculate करोगे तो आपका आएगा 2826 mm, इसको meter में convert करोगे तो आएगा 2.825, ठीक section देखोगे न, तो column का section में उपर से देखोगे, तो चार vertical bar है, तो एक vertical bar जो होगा, वो total कितना लंबा होगा, वो होगा 2.85 meter का, तो total मेरा यहाँ पर कितना है, कितना बार है, एक, दो, तीन, चार, चार बार है न, तो multiply कर देंगे 4 से, तो for one numbers column, एक column के लिए steel कितना वाला है, 11.3 meter, तो total column मेरा कितना है, 14 numbers column है, जिने पता नहीं है, देख लिजे, यह plan में आपको पता से लिएगा, कितना column है आपका, एक, दो, तीन, चार, चार, आठ, ज़र, चार, आठ, नो, दो, दो, सिगारा, बादा, तीन, चौदा, 14 column है, तो एक column के लिए मेरा total इतना मेटर निकला है, तो 14 column के लिए मेरा इतना आजाएगा, multiply कर देना, for 14 numbers column still required, 11.3 into 14, 158.2 meter, ठीक है, तो हमारा 14 numbers of column के लिए steel कितना आगया, 14, 158.2 meter मेरा total steel लगने वाला है, column में, ठीक है, अब ये तो हमारा vertical bar हम लोग निकाल दी है, vertical bar सो निकाल चुके, अब हमें निकालना है, steer up को, steer up का भी तो steel लगेगा, तो steer up का आप section देखोगे, तो देख लीजे, कुछ इस तरीके से ये section है, ये blue color में जो अब देख रहे हो ना, ये steer up है, ये मेरा hook है, ये hook आपको लेना है 10D, ठीक है, चलिए, अब आगे, और steer up का यो डाया है, 8 mm का है, 200 center, ठीक है, अब देख लीजे, cutting length up steer up क्या होगा, 2 into A, plus 2 into B, plus hook minus bend, अब A और B क्या है, ये आपको मैं बता देता हूँ यहां के, देखिए, ये आप देख रहे हो, column का हूँ, आपका A है, यहां से यहां तर, ये part है आपका A, और ये part है आपका B, ठीक है, मतलब जो steel है ना, वो है A और B, तो ये कैसे निकलेगा, total आपको पता है 200, इधर से cover minus करेंगे, इधर से cover minus करेंगे, तो B निकल जाएगा, same, ऐसे, इधर से 200, इधर से cover minus करो, इधर से cover minus करो, तो आपको ये A भी निकल जाएगा, clear हो गया, तो वही मैंने यहां लिखा है, तो यहां पर A देखो कितना है, A के इधर आया, A के इधर आया, मतलब इस लिए मैंने 2 into A लिखा है, अब 2 into B मतलब, एक B यहां पे है, और एक B यहां पे है, उस में bend को minus करना है, तो यहां पे देखी, total 5 bend है, 90 degree का 3 bend है, 1, 2, 3, और इस जगा पे 135 degree का 2 bend है, clear हो गया, अब जब यह steel का stir up देखोगे न, तो यह कुछ ऐसे होगा, ऐसे, तो यहां पे 90 degree का 3 bend आया, और यह जगा पे, यह 135 का, और यह steel जब जा कैसे घूम रहा है, तो इसका 135 बिगनी का bend आ रहा है, ठीक है, बस आप value put कर दो, 2 into A, पहले A निकाल लेते है, A कैसे निकलेगा, पहले देखी, यह है A मैंने माना था, आप इसको भी A माना था, तो कोई प्रावलम नहीं था, यह A मतलग, यह total 500, और cover minus करो, मैंने cover कितना पकड़ा है, 40 mm का cover पकड़ा है, ठीक है, तो 40 इदर से minus करो, 40 इदर से minus करो, 40, 40, 80, 250 में 80 आप minus करोगे, तो कितना आएगा, 170, वही मैंने 170 यहाँ बढ़ा है, same 2 into B, यह B देखो, total है आपका 200, 40 इदर से, 40 इदर से minus करोगे तो 170 आजाएगा, तो 2 into 170, plus hook, अब देखी, यहाँ पर hook कितना है, दो hook है न, एक hook किये होगे, एक hook किये होगया, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर यह 2 लिखा है, यह numbers of hook के लिए है, और यह hook का होगा 10D, मतलब 10 और यह D, die of stir up, तो die of stir up मैंने किना आपका रहा है, 8 mm का, ठीक है, तो यहाँ पर 8 बैठा दो, तो 2 into 10 into D हो गया, अब bend के लिए minus करेंगे, सबस यह number of bend लिखे 3, और यह 2D हो गया, मतलब ठीक है, यह 2D, यह आपका है 10D, ठीक है, तो 2D के लिए 2 into die of bar 8, यह minus हो गया, अब देखिए, यहाँ पर 135D का किना bend है, 1, 2, 2 है ना, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिखा है, 2, और 135D के लिए हम करेंगे 3D, यह हो गया 3D, ठीक 0.745m, ठीक है, एकले आएगा 0.744m, मैं इसको round off कर दिया हूँ, 0.745m, ठीक है, तो यह एक stir up का length आपको निकल गया, cutting length निकल गया, बट यहाँ पर एक ही stir up आएगा, क्या, यहाँ पर देखिए, बहुत सारा stir up आने वाला है, तो कितना stir up आएगा, वो निकाल लेते हैं, तो कितना stir up आने वाला है, इसके लिए भी हमें एक length निकालना परता है, suppose देखिए, आपका जो stir up है, यहाँ से लेके, यहाँ तक आएगा, ठीक है, तो यह length मुझे चाहिए होता है, जहाँ, जब भी stir up निकालता है, कुछ भी numbers of कुछ भी निकालेंगे न, तो उमको length लगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर निकालने का, length by spacing plus 1, तो stir up का spacing तो मैंने आपको बता ही दिया है, कि 200, तो यह देखिए, 28, 28, 28, 200, 200, 200, 300, तो spacing की जगा तो आप डिर्क 200 बेठा दोगे, यह plus 1 बेठा दिये, लेकि length की जगा 2536 कैसे आया, यह जानना यह, ठीक है, अब आ कर देना कि 2846 यह लेना यह नहीं लगेगा 2536 यह कहां से आया यहां पर देखी मैंने निकाला है ठीक है सबसे पहले लेंथ चलिए मैं आपको बताता जाओंगा और दिखाता जाओंगा कहां तक स्टिल मुझे लेना है मैं यह बहुत एकुरेट करके बताता हूँ ठीक है मैं इतना आम लोगों जब साइट पर करते हैं तो इतना एक्जैक नहीं करते हैं Actually, मैं client form में हूँ, मैं real estate में हूँ, client form में हूँ, तो मुझे छोटा से छोटा चीज पकरना पड़ता है, ताकि मैं कैसे contractor का पैसा चाप सकू, contractor को कम दू मैं, जितना हो सकेगा, लेकिन कम मतलब बिना मतलब का नहीं, हिसाब से, as per जो rules के हिसाब से जो होगा, मतलब contractor मुझे cross check ना कर पाए वहाँ पर, तो यह देखिए, आप क्या करते, यह जो length निकला था, यह 300 माइनस कर दो, total जो length निकला था, 300 माइनस कर दो, total यह मिल जाएगा आपको, लेकिन और एक चीज यहाँ पर ध्यान देनी का बात है, वो क्या है, पहले हम लोग length निकलते है, तो यह जमीन से उपर का पहले length लेते हैं, तो यह कितना है, अठारो सो, अठारो सो में यह मैंने बताया कि 30 माइनस कर दो, तो आपको still तक का length मिल जाएगा, तो वही मैंने यहाँ पर किया है, अठारो सो माइनस 30, प्लस धाई सो अपका plinthivum के लिए आगया, धाई सो अपका plinthivum के लिए आगया, प्लस तीन सो फिर pedestal के लिए आगया, यह तीन सो, प्लस अब एक चीज देखिएगा, यहाँ पर गौर की जिएगा, 226 माइनस 10 यहाँ पर क्या है, ठीक है, 226 यहाँ पर क्या है देखिए, 226 आपका यह जो मैंने A निकाला था ना, A देखिए मैंने यहाँ पर निकाला था, 226 आया था, अब एक sketch आप देखिएगा, sketch में आपको clear हो जाएगा, मैं यहाँ पर steel का thickness consider कर रहा हूँ, यह आपका A है, यह B, तो यह जो आपका 226 निकला है, वो कहाँ से कहाँ तक निकला है, वो यहाँ से लेके, यह नीचे तक का निकला है, यहाँ तक का, ठीक है, यहाँ तक का 226, बर जो आप रिंग पहना होगे, तो आप यहाँ तक नहीं पहना होगे, यहां तक से, यहां से actually start करना है यह वाला part से तो जो 226 है ना उसमें यह जो इसका खुद का still जा रहा है यह dia minus हो जाएगा तो यह कितना है 10 mm 226 में हम लोग क्या करेंगे minus 10 करेंगे 216 mm आजाएगा तो ठीक है, यही मैं minus किया हूँ 10 mm का देखिए, वही मैंने 10 mm minus किया है, तो जब calculate करोगे तो आपका आएगा 2536 mm ठीक है, तो इसी length को आपको यहां पर बैठाना है तो यह आगे 2536, calculate कर दोगे तो आपका आएगा 13.68 numbers अब 13.68 numbers होगा नहीं आप्लोक्स कर दिए 14 numbers तो यह 14 numbers of ring आपका लगेगा एक कॉलम में ठीक है, तो देखिए cutting length हमने निकाला था एक stirrup का इतना, तो हमारा total stirrup कितना लगने वाला है, एक कॉलम में 14 numbers, तो 14 numbers कि लिए हम लोग देख लेता है, कि इतना meter still लगेगा मेरा तो यहां पर पासल लाएगा for one numbers column, still required for stirrup, cutting length कितना था एक का, 0.745 meter into एक कॉलम में total stirrup 14, तो multiply कर दोगे तो इतना meter, इतना meter still मेरा एक कॉलम में लगेगा सिफ stirrup के लिए total column कितना है, 14 column for 14 numbers column, still required एक कॉलम का जो meter लगने वाला है, वो into 14, कर दोगे 146.02 meter है, तो इतना meter steel आपका लगेगा, क्या stirrup के लिए, ठीक है, तो अब हम लोग kg में निकाल लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है, total vertical bar, vertical bar हम लोग 10 डाय का डालेते हैं, तो required कितना होगा vertical bar का steel मेरा total कितना निकला था, यहाँ पर मैंने निकाला है, देखिए 158.2 meter, total 14 column के लिए, तो इतना into 0.617, अब आप पूछो कि 0.617 क्या है, तो यह unit weight of steel है, 10 mm डाय का, ठीक है, अगर एक steel होगे, एक steel को अगर आप 1 meter काटोगे न, तो उस 1 meter का weight करोगे, 10 डाय का steel का, तो उसका जो weight आता है, वो 0.617 kg आता है, तो यह total 1 meter का weight है, 1 meter का इतना kg weight, तो total meter कितना है vertical bar camera, 158.2, multiply कर दोगे तो 97.6 kg, अब आप रॉक्स कर दिए 98 kg, ठीक है, अब हम एक steer up का निकाल लेते हैं, जो हम लोग 8 mm डाय का यूज़ करने वाले हैं, तो total steel आप हमारा कितना kg निकला था, यहाँ पर देख लिए, 146.02 meter, तो इतना meter के लिए, एक meter का weight होता है 8 mm डाय का, 0.395 kg, तो इतना meter के लिए कितना होगा, multiply करोगे, आप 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 आजएगा 58 kg steel, ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग kg निकालते हैं steel का, तो यह वेस्टेज छोड़के हैं, तो आज के लिए इतना ही चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजए, तक इसी तरीके के मज़ेदार वीडियो आपको मिलते रहे हैं, रेगलर, और आप आप लोग एकदम प्रैक्टिकल बेस्ट जो अम लोग यह सब चीज नहीं सिखाता है, कि बहुत जगा झाल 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 झाल